अस्सलाम वालेकुम, एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अमार तुफैल और आज हम देखने वाले हैं SQL क्या होती है या SQL क्या होती है। बहुत सारे लोग इसे SQL बुलाते हैं, बहुत सारे लोग इसे SQL बुलाते हैं। भाई जो भी बुलाना है बुलाओ इसे, लेकिन है तो ये एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। किस लिए यूज़ होती है? That's a good question. ये यूज़ होती है डेटा साइंस के लिए, क्योंकि डेटा साइंस में बेसिकली सबसे पहला स्टेप होता है डेटा को लेना या ले के आना या डेटा को मैनेज करना, data acquisition. SQL top notch language है जो डेटा एक्विजिशन या डेटाबेस मैनेजमेंट में यूज़ होती है। अब बहुत सारे लोग इसे web development में भी यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि web development का एक पार्ट डेटा एक्विजिशन या डेटाबेस मैनेजमेंट पे होता है। फॉर एग्जांपल, आप एक गूगल फॉर्म फिल कर रहे हैं या आप एक जीमेल की आईडी बना रहे हैं, तो उसके अंदर जब आप अपना यूज़र नेम बनाते हैं, फिर बाद में पासवर्ड लिखते हैं या अपनी पूरी इन्फॉर्मेशन देते हैं, तो आपके अकाउंट के साथ जितना डेटा लिंक होता है वो बेसिकली डेटाबेस के अंदर जाता है। अब वो डेटाबेस कहाँ पे होता है? क्वेश्चन है ना, सोचें कहाँ पे जाता होगा। मेरा दिल कहता है कि वो वाला डेटा सारा का सारा गूगल के डेटाबेस में जा रहा है। अगर आप जीमेल आईडी बना रहे हैं, आउटलुक की बना रहे हैं, तो वो माइक्रोसॉफ्ट के पास जा रहा है। इसी तरह दुनिया में बेशतर बल्कि बेबहा वेबसाइट्स हैं, अमेज़ॉन है, फेसबुक है, बड़े बड़े जायंट्स हैं जो क्या करते हैं, आपका डेटा कलेक्ट करते हैं based on your login information. अब वो डेटा हर दफ़ा जब आपने कोई चीज़ क्लिक करनी है फेसबुक की आईडी को लॉगिन करने के बाद, या आपने कोई वीडियो अपलोड करनी है, या आपने कोई कमेंट करना है, तो ऐसा थोड़ी ना होना है कि आपका जो डेटा है वो हर दफ़ा नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ या जितनी इन्फॉर्मेशन आपने लॉगिन पे दी थी सारी की सारी दोबारा लेता रहे। तो वो क्या करता है, आपकी पहली इन्फॉर्मेशन रखी हुई है, उसके साथ रिलेशन बना के आपकी पहले दिन की पोस्टों के कमेंट, दूसरे दिन की पोस्टों के कमेंट, तीसरे दिन के, और इसी तरह सारे के सारे जितने दिनों की आप पोस्ट या कमेंट या कुछ भी करते हैं फेसबुक पे, आपकी सारी एक्टिविटी को रिलेशन के अंदर उस आईडी के साथ स्टोर कर लेता है। इसको बोलते हैं रिलेशनल डेटाबेस। इसकी एक और एग्जांपल ले लें कि क्लास के अंदर बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, तो स्टूडेंट्स की आईडी, उनके नेम और फिर उनकी क्लास का नाम, क्लास के नाम के बाद उनके सब्जेक्ट्स के नंबर्स सारे एक डेटाबेस में जाते हैं, ठीक है। अब ऐसा थोड़ी ना होगा कि जब मैथ के नंबर लिखे हैं तब भी वो सारे स्टूडेंट का नेम और आईडी और सारा कुछ लिखा जाए, जब स्टैट के नंबर आए तो वो भी अलहदा आए, जब इस तरीके से बाकी उसके 11 या 12 सब्जेक्ट्स के नंबर आए तो वो अलहदा अलहदा स्टोर करें। तो होता क्या है, रिलेशनल डेटाबेस के अंदर हम क्या करते हैं, जो बेसिक कांस्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसे सिंगल रख लेते हैं और उसके साथ रिलेशन में ला के बाकी सारी इन्फॉर्मेशन ऐड करते जाते हैं। इससे होता क्या है, इससे एक तो आपकी मेमोरी बचती है। मेमोरी कैसे बचती है? फॉर एग्जांपल आपने डेटाबेस में डेटा स्टोर कर दिया तो क्या होगा, जो आपने 11 या 12 दफ़ा नाम या कुछ भी डेटा एंटर करना था वो बाइट्स के अंदर ऐड होता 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 जब मिलियन यूज़र का जाता है तो मिलियन बाइट्स में चला जाता है, बिलियन बाइट्स में चला जाता है, ट्रिलियन बाइट्स में चला जाता है वो डेटा। तो आप क्या करते हैं, बेसिकली रिलेशन बनाने के बाद उस डेटा को आप थोड़ी सी जगह में स्टोर कर लेते हैं। इसी तरह ई कॉमर्स की वेबसाइट बनाई आपने, तो आप क्या करेंगे, अपनी ई कॉमर्स की वेबसाइट पे अगर आप बियर्ड ऑयल सेल कर रहे हैं तो जितने यूज़र आपके पास आ रहे हैं वो उनका डेटा और हर यूज़र के साथ लिंक, उसकी इंफॉर्मेशन, फिर उसने कौन कौन सी प्रोडक्ट परचेज़ की, कब परचेज़ की, परचेज़ करने के बाद पैसे कैसे पे किए, पैसे पे करने के बाद आपने डिलीवरी कैसे की, तो वो सारा रिलेशन के अंदर डेटाबेस स्टोर होता जाता है। तो आप इसको रिट्रीव भी कर सकते हैं, मैनिपुलेट भी कर सकते हैं और नया डेटाबेस इंसर्ट भी कर सकते हैं। तो SQL क्या है? ये एक रिलेशनल database management system के लिए यूज़ होती है, जिसको हम Structured Query Language बोलते हैं। ठीक है, Structured Query Language. अब होता क्या है, इसके यूज़र कौन कौन है और इसको किस तरीके से हम यूटिलाइज करते हैं, इसके बारे में थोड़ी सी डिस्कशन कर लें, सोच लें, मुझे तो कोई मसला नहीं है। चलें फिर आपके सामने डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। बड़ी छोटी सी डिस्कशन है, टू the point, बड़ी अच्छी एग्जाम्पल के साथ। लें आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर ये रही। अब करना ये है कि बहुत बड़ा डेटाबेस आपके पास बन गया, फिर SQL का क्या काम है? एक बात याद रखिएगा, SQL आप में और बड़े डेटाबेस के अंदर कम्युनिकेशन का रोल अदा करती है। फॉर एग्जाम्पल, आप एक बड़ी परचून की दुकान पे गए, वहाँ पे जाके आप उसे कहते हैं 1 किलो चावल तोल दो, तो वो बंदा बैठा हुआ है सीट पे, तो वो क्या कहता है, छोटे भाई को या बाजी को 2 किलो चावल ला दो या 1 किलो चावल ला दो। तो वो छोटा जाता है पीछे डेटाबेस के अंदर, उसको पता है किस ड्रॉर में पड़ा हुआ चावल, वो उसको निकालता है, जितना चाहिए वो पहले बताया गया, उसे तोलता है, पैक करता है और ला के अपने उस बंदे को देता है। वो फिर बंदा आगे अप्रूव करता है कि कस्टमर को देने कैसे हैं, ठीक है, पैसे लेके देने, पैसे के बगैर थोड़ी ना देने। तो जो वो बंदा है वो डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर है, ठीक है, और जो कस्टमर है एक्चुअल में वो डेटा साइंटिस्ट है। तो ये एग्जाम्पल से आपको याद रहेगा कि डेटा साइंटिस्ट ने डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर के थ्रू डेटा को एक्सेस करना होता है, ठीक है। तो ये दो रोल हैं जो SQL को यूज़ करते हैं। आपने डेटाबेस मैनेजर को बोला या डेटाबेस वालों को बोला कि 1 किलो चावल तोल दो, उसने आगे अपने सिस्टम में SQL की क्यूरी लगा के लिया और अप्रूव करने के बाद आपको दे दिया। तो ऑथोराइज एक दफ़ा भी कर सकता है, बार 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 भी कर सकता है। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आपने कितनी देर के लिए और किस तरीके से डेटाबेस को यूज़ करना है। तो अब बड़े डेटाबेस के साथ कम्युनिकेट करने के लिए आप ऐसा तो हरगिज़ नहीं कर सकते कि कम्युनिकेशन के लिए आप उसे कहें डेटाबेस 2 किलो फाइलें तोल दो, ओए डेटाबेस 5 किलो फोल्डर तोल दो, ओए डेटाबेस 1.5 पा मक्खन वाला IPYNB की फ़ाइल तोल दो या R की फाइल तोल दो या फलां यूज़र का डेटा ला के दे दो। ऐसा तो नहीं करेगा। उसके लिए आपको उसकी लैंग्वेज सीखनी पड़ेगी। तो Structured Query Language भी एक पाइथन की तरह प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसे आप यूज़ करके डेटाबेस के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं। और आप 3 काम कर सकते हैं, रीड और रिट्रीव, राइट एंड अपडेट। ये 3 काम कर सकते हैं जिसे डाटा मैनिपुलेशन बोलते हैं एज ए डेटा साइंटिस्ट। और डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर नया डेटा भी डाल सकता है, पुराना डेटा भी निकाल सकता है और बहुत ज़्यादा काम उसके अंदर कर सकता है। आप सोच रहे होंगे मुझे सांस क्यों चढ़ा है? सांस नहीं चढ़ा, यहाँ पे आती है पानी की ब्रेक, आप भी पी लें। और ये मैं बड़ी फ्लास्क में पानी किस वजह से पी रहा हूँ, इसकी रीज़न ये है कि आप जब प्रोग्रामिंग कर रहे हों तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिया करें। मैं भी इसी को मुंह लगाऊंगा और आप लोग परेशान ना हो, ग्लास भी पड़ा है, but I would love to drink like that. चस आ गई। अब करना क्या है, Structured Query Language को सीखना है हमने। उसको सीखने के लिए क्या क्या इंस्टॉलेशन है, क्या क्या प्रोसीजर्स हैं, सारा कुछ इसी playlist के अंदर दिया है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। बाय the way, अगर आप डेटा साइंस सीखना चाहते हैं तो मेरे बहुत ज़्यादा कोर्सेज डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं, उन्हें जाके देखें। और मिलते हैं हम इस सीरीज़ में, कहीं जाना नहीं है। बड़ी छोटे छोटे चंक्स के अंदर मैंने ये वीडियो के पार्ट्स बनाए हैं जो आपके लिए हाजिर हैं इसी playlist में, या फिर अगर आप इसको एज ए कंबाइंड वीडियो देख रहे हैं तो पूरी पूरी वीडियो के अंदर चैप्टर्स दिए हुए हैं जो नीचे playlist के अंदर या डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको नज़र आ जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज से, अब से, बल्कि अभी से SQL को सीखना। कहीं जाइएगा मत, मैं अभी आ रहा हूँ चैप्टर नंबर 1 के साथ।